साथियों, मध्य प्रदेश विधानसभा आम निर्वाचन 2023 के नवीन संशोधन, पीठासीन और मतदान दल के लिए महत्वपूर्ण इस प्रकार की लेटेस्ट और पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो में आप अंत तक बने रहें। मध्य प्रदेश विधानसभा आम निर्वाचन 2023 के नवीन संशोधन, जो कि आपके मोबाइल के स्क्रीन पर दिखाए जा रहे हैं। पहला बिंदु, मतदान सामग्री प्राप्ति स्थल एवं मतदान दिवस के पूर्व ईवीएम मशीन को जोड़कर एवं संचालित करके नहीं देखना है। अगला बिंदु, मॉक पोल की प्रक्रिया वास्तविक मतदान प्रारंभ करने के 90 मिनट पूर्व से ही की जाना है। प्रातः साढ़े पाँच बजे से वास्तविक मतदान के डेढ़ घंटे पहले। अगला बिंदु, मॉक पोल की पर्चियों के पीछे पीठासीन के हस्ताक्षर होने के बाद काले लिफाफे में रखकर सील्ड करना है। मॉक पोल की पर्चियों के पीछे पीठासीन के हस्ताक्षर या मॉक पोल की सील लगाकर काले लिफाफे में सील्ड करके रखना है और वो भी पिंक पेपर सील से। मॉक पोल के समय जो यूनिट खराब होगी उसे ही सिर्फ बदला जाएगा। ध्यान रखने वाली बात, मॉक पोल के समय अगर यूनिट कोई खराब हो जाती है तो केवल जो खराब हुआ है उसे ही बदला जाएगा। मॉक पोल और वास्तविक मतदान के समय मशीन को एक ही स्थान पर रखा जाना है। मतलब एक बार मॉक पोल के समय जहाँ मशीन रख दी गई उसको उसी स्थान पर रखना है। जैसे बैलेट को बैलेट बैलेट मशीन और वीवीपैट को बूथ में रखते हैं और कंट्रोल यूनिट को नंबर तीन अधिकारी के पास रखा जाता है। अगला बिंदु, मॉक पोल की 50 स्लिप एवं वीवीपैट टेस्ट स्लिप को एक ही सील लगाकर एवं पीओ के हस्ताक्षर, पीठासीन हस्ताक्षर के पश्चात सील्ड करना अनिवार्य होगा। मॉक पोल के समय क्या क्या सावधानी रखना है? नंबर एक, पचास वोट डालना अनिवार्य है। नोटा सहित प्रत्येक अभ्यर्थी को एक वोट डालना भी अनिवार्य है, मतलब किसी को छोड़ना नहीं है, नोटा भी नहीं छोड़ना है। सभी अभ्यर्थी और नोटा में कम से कम एक वोट डालना अनिवार्य होगा। पचास से अधिक वोट डालने पर कोई प्रतिबंध नहीं है। प्रत्येक अभ्यर्थी को समान वोट डालने पर भी कोई प्रतिबंध नहीं। जरूरी नहीं है कि सभी अभ्यर्थी को बराबर वोट डाले जाए मॉक पोल के दौरान। अगला बिंदु, वास्तविक मतदान के समय बैलेट यूनिट अथवा कंट्रोल यूनिट खराब होने पर पूरी मशीन बदली जाएगी। ध्यान रखने वाली बात, वास्तविक मतदान के समय बीयू बैलेट यूनिट या सीयू कंट्रोल यूनिट खराब होने पर पूरी मशीन बदली जाएगी और प्रत्येक अभ्यर्थी को एक एक वोट डालकर मॉक पोल भी किया जाएगा। अगला बिंदु, वास्तविक मतदान के समय वीवीपैट खराब होने पर, ऊपर बीयू सीयू की बात हो रही थी, यहाँ पर वीवीपैट खराब होने पर सिर्फ वीवीपैट को बदला जाएगा एवं मॉक पोल नहीं किया जाएगा। ये नंबर आठ और नंबर नौ के दो महत्वपूर्ण बिंदु है। बीयू सीयू खराब होने पर मशीन बदली जाएगी और मॉक पोल किया जाएगा और मॉक पोल भी एक एक वोट डालकर मॉक पोल होगा।
लेकिन अगर वीवीपैट खराब हो जाता है, कब? वास्तविक मतदान के समय अगर वीवीपैट खराब हो जाएगा तो केवल वीवीपैट बदला जाएगा, मॉक पोल नहीं किया जाएगा। आगे बात करते हैं, मॉक पोल के बाद वास्तविक मतदान प्रारंभ होने पर प्रथम मतदाता के पहले पीठासीन पी वन के अधिकारी को सीयू को चेक करेंगे और मतदाता रजिस्टर सत्रह ए के पृष्ठ पर लिखना है कि कंट्रोल यूनिट में कुल मतों की जांच की गई है जो कि शून्य पाए गए हैं। ये इस बार नया है, पहले ऐसा नहीं होता था। मतलब पीठासीन अधिकारी और मतदान अधिकारी क्रमांक एक कंट्रोल यूनिट को चेक करेंगे, उसमें देखेंगे कि कोई वोट तो नहीं है। ये वाली जानकारी सत्रह ए जो मतदान रजिस्टर मतदान अधिकारी क्रमांक दो के पास रहेगा, उसके पृष्ठ में पहले शुरू में लिखेंगे कि कंट्रोल यूनिट में कुल मतों की जांच की गई और वहां पर कोई वोट नहीं है, वहां पर केवल शून्य पाया गया है। अगला बिंदु, मतदान के दौरान कंट्रोल यूनिट और वीवीपैट बैटरी बदली जा सकेगी। मतदान के दौरान अगर कंट्रोल यूनिट और वीवीपैट बैटरी अगर लो है तो उस बैटरी को बदला जा सकता है। अगला बिंदु, वास्तविक मतदान के समय मशीन बदली जाने के कारण मॉक पोल किया जाता है तो मॉक पोल स्लिप के काले लिफाफे पर लिखा जाएगा ईवीएम वीवीपैट के पूरे सेट के प्रतिस्थापना के मामले में किए गए मॉक पोल से संबंधित वीवीपैट पेपर स्लिप, ये जो डार्क कलर में लिखा गया है ये उसके ऊपर लिखना है। कब लिखना है? जब वास्तविक मतदान के समय कोई मशीन बदली जाती है या मॉक पोल किया जाता है तब ये लिखा जाएगा। पीठासीन की डायरी में नवीन बिंदु नाइन बी जोड़ा गया है, देख लेते हैं क्या है, जिसमें पांच कॉलम है। नंबर एक सरल क्रमांक, नंबर दो नाम और पद किसका, विजिट अधिकारी का, D O, R O, A R O, S O आदि अगर कोई आ जाएगा, विजिट अधिकारी कोई आएंगे तो विजिट का समय लिखना है। मतदान प्रक्रिया का संक्षिप्त विवरण भी रहेगा कि क्या शांतिपूर्वक चल रहा है या कोई घटना आदि हुई है। और विजिट के समय सबसे बड़ी बात, पहला ऐसा नहीं होता था, मतदान विजिट अधिकारी कोई आएगा तो विजिट के समय उस समय क्या मतदान चल रहा है, मतलब मतदान अधिकारी क्रमांक दो के पास जो रजिस्टर है सत्रह ए, उसमें क्या क्रमांक चल रहा है, मतलब कितने लोगों ने वोट कर दिया है वो लिखना है। और ईवीएम के अनुसार कितना है, मतलब अपना सीयू से चेक करके देख सकते हैं कि टोटल का बटन दबा के कि सीयू में, सीयू में कितने वोट हैं। दोनों रजिस्टर की एंट्री, रजिस्टर की एंट्री और सीयू की एंट्री दोनों को उस विजिट सीट में लिखना है कि वो विजिट अधिकारी आया था उस समय इतने इतने वोट गिरे, दोनों अलग-अलग भी हो सकते हैं। आगे देख लेते हैं, संबंधित विधानसभा क्षेत्र का कोई भी मतदाता किसी मतदान केंद्र पर मतदान एजेंट बन सकता है, पहले ऐसा नहीं था। यदि उसी या पड़ोसी मतदान केंद्र का कोई मतदाता इस हेतु उपलब्ध न हो तो।
ग्राम पंचायत प्रधान, सरपंच, पंचों, पार्षदों, नगर निगम या नगर पालिका के सदस्यों और स्थानीय व्यक्तियों की, स्थानीय व्यक्तियों को मतदान एजेंट के रूप में नियुक्त करने का कोई प्रतिबंध नहीं है। मतदान एजेंटों को तीन बजे के बाद भी मतदान केंद्रों से बाहर जाने एवं पुनः अंदर आने की अनुमति दी जा सकती है। पहले ऐसा नहीं था, तीन बजे के बाद एजेंट अगर कोई बाहर गया तो वो वापस नहीं आ सकता था, लेकिन इस बार तीन बजे बाद अगर कोई किसी कारण से बाहर गया है तो पुनः अंदर आने देना है। मतदान मतदान दलों की प्राप्त सामग्री देख लेते हैं। विभिन्न फार्म की एक बुकलेट मिलेगी, कलर कोड लिफाफों का सेट रहेगा और शेष मतदान सामग्री कार्टन का बैग, मतलब पूरी सामग्री बुकलेट में होगी, लिफाफों के सेट होंगे और शेष सामग्री कार्टन का बैग कपड़े की थैली में दी जाएगी। अब बात करेंगे हम लिफाफे एवं उनके कलर कोड की। पहला लिफाफा सफ़ेद रंग का होगा, जिसे हम सावधिक या परिणत लिफाफा कहते हैं। दूसरा लिफाफा सफ़ेद रंग का होगा, सावधिक या परिणत होगा ये भी। तीसरा लिफाफा सफ़ेद रंग का होगा, सावधिक या परिणत। चौथा लिफाफा पीले रंग का होगा, असावधिक या अपरिणत। पांचवा लिफाफा खाकी रंग का, असावधिक या अपरिणित। छठा लिफाफा नीले रंग का, असावधिक या अपरिणीय। मतलब इसमें सफ़ेद रंग के लिफाफे तीन होंगे, पहला, दूसरा और तीसरा सफ़ेद रंग के लिफाफे होंगे और चौथा, पांचवा, छठा पीले, खाकी और नीले रंग के होंगे। अब बात करते हैं सावधिक परिणयत लिफाफे प्रपत्र कुल छः होंगे। सावधिक प्रपत्र परिणयत प्रपत्र कुल छः होंगे। नंबर एक, मतदाता रजिस्टर सत्रह ए, प्रयुक्त निवेदित मतपत्र एवं सूची प्रारूप सत्रह बी, मतपत्र लेखा प्रारूप सत्रह सी, प्रयुक्त मतदाता पर्चियाँ। नंबर पाँच, अभ्याक्षेपित मतों की सूची प्रारूप चौदह और अगला है छठा, अंधे शीतलांग मतदाता की सूची प्रारूप चौदह ए। ये हमारे पास सावधिक लिफाफे कुल छः होंगे, परिणत लिफाफे कुल छः होंगे, ये जिसमें इस इस प्रकार की जानकारी डाली जाएगी। अब बात करते हैं मतदान के दिन पीठासीन अधिकारियों द्वारा तैयार किए जाने वाले प्रमाण पत्र, कुल पाँच प्रमाण पत्र होंगे, जरूरी नहीं कि पाँचों लगे। नंबर एक, मॉक पोल का, ये तो होगा ही होगा क्योंकि मॉक पोल निश्चित करवाना ही करवाना, इसलिए यह प्रपत्र भरा जाएगा। नंबर दो, मॉक पोल के समय कोई यूनिट बदलने का, ये हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। नंबर तीन, सी यू एवं वीवीपैट की बैटरी बदलने का, ये भी हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। मतलब अगर नहीं होता है तो जानकारी नील जाएगी, अगर बदला जाता है तो वह जानकारी जो भी होता है उसके अनुसार अपने को भरना रहता है। नंबर चार, वास्तविक मतदान के समय मशीन बदलने का, ये भी हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है। पांचवा, मतदान समाप्ति पर क्लोज बटन का, ये होगा ही होगा। मतलब नंबर एक और नंबर पाँच, ये जानकारी पीठासीन अधिकारी द्वारा भरी जाना अनिवार्य होगी। अब बात करेंगे हम डाक मतपत्र। अब डाक से नहीं आएंगे बल्कि उन्हें सुविधा केंद्र फेसी फैसिलिटेशन सेंटर पर जमा कराए, जमा किए जाएँगी, जो प्रशिक्षण स्थल एवं सामग्री प्राप्त स्थल पर बनाए जाएँगी। सिर्फ E T P B S service voter के लिए ही डाक से आएँगी। पिंक पेपर सेल सी यू पर पहले से ही आर ओ द्वारा हस्ताक्षर युक्त सील्ड होगी, जिसके दोनों भागों के नंबर समान होंगे। पिंक पेपर सील जो कि कंट्रोल यूनिट पर होगी, आर ओ द्वारा लगाई जाएगी, उसके हस्ताक्षर द्वारा और दोनों के नंबर समान होंगे। ग्रीन पेपर सील सी यू के रिजल्ट सेक्शन सील करने हेतु ए भाग को सामने रखते हुए पहले ए भाग को चिपकाएँगे और उसके ऊपर बी भाग को इस प्रकार चिपकाएँगे कि सील का नंबर दिखाई दे। इसका अर्थ ये हुआ कि जो पिंक पेपर सील रहेगी, green paper seal, sorry pink paper seal नहीं, ग्रीन पेपर सील जो रहेगी, पहले ए बी सी डी वाले सील के स्थान पर इस बार ग्रीन पेपर सील है। ए बी सी डी वाले सील में ए बी सी डी रहती थी, इसमें दो ही प्रकार के रहेंगे, ए और बी रहेगा। ए वाला भाग ऊपर रहेगा, मतलब ए ग्रीन के पास है और बी रेड के पास है, तो ग्रीन वाला भाग ऊपर रहेगा और रेड वाला भाग नीचे रहेगा और ए वाले भाग को नीचे चिपकाएँगे और बी वाले भाग को ऊपर चिपकाएँगे। जब चिपकाने के बाद उस सील पर जो अंक अंकित है वो ऊपर देखेंगे और उसके ऊपर पीठासीन अधिकारी की हस्ताक्षर होंगे और एजेंट के भी हो सकते हैं। अगला भाग, प्रॉक्सी मतदाता होने पर सत्रह ए रजिस्टर के कॉलम में, में प्रॉक्सी मतदाता का सरल क्रमांक एवं पीवी अंकित करना होगा। प्रॉक्सी वोटर में सत्रह ए रजिस्टर में, सत्रह क रजिस्टर में प्रॉक्सी वोटर के सामने पीवी अंकित करना होगा। अगला, पिंक बूथ का नाम परिवर्तित कर ऑल वुमन बूथ किया गया है। इस बार नया परिवर्तन है ये। पिंक बूथ का नाम जहाँ पर महिलाएँ ही रहती है उसे पहले पिंक बूथ बोला जाता था, उसको अब ऑल ऑल वुमन बूथ किया गया है। नंबर अगला, अभ्यास चैलेंज वोट की राशि दो रुपये की राशि कटवाना है, पहले ये पाँच रुपये की करती थी। अगला, मतदाताओं को अपने मतदान केंद्र के बारे में जानने की सुविधा प्रदान करने के लिए PVS photo voter slip, photo मतदाता पर्ची के स्थान पर वीआईएस वोटर इंफॉर्मेशन स्लिप मतदाता सूचना प्रति प्रदान की जाएगी। पहले पीवीएस पे फोटो लगा होता था, इस बार फोटो नहीं आएगा, केवल वीआईएस रहेगा। इसके द्वारा केवल जानकारी हो सकती है कि कौन सा मतदान केंद्र है और कहाँ पे वोट डालने जाना है, इससे मतदान नहीं होगा। इसके साथ में ईपी लाना अनिवार्य होगा या ईपी के स्थान पर भारत सरकार द्वारा, भारत निर्वाचन द्वारा बारह अन्य दस्तावेज बताए गए हैं, उनको अगर साथ में उन बारह में से कोई एक अगर ले जाएँगे तो आपको मत देने का अधिकार होगा। अगला, दृष्टिबाधित मतदाताओं को ब्रेल सुविधाओं के साथ ए वी I S सुलभ मतदाता सूचना पर्ची प्रदान की जाएगी। वी I S मतदान सूचना पर्ची को मतदान की अकेले पहचान दस्तावेज के रूप में स्वीकार नहीं किया जाएगा। मतलब जो बी एल ओ द्वारा आपको वी I S जो पर्ची दी जाएगी, इसका ये अर्थ नहीं कि उसके द्वारा आपको उस सूचना पर्ची से आपको वोट स्वीकार किया जाएगा, आपको वोट दिया जाएगा नहीं। जहाँ तक आपको या तो इपिक लाना पड़ेगा या बारह अन्य दस्तावेज में से कोई एक लाना अनिवार्य होगा। पोस्टल बैलेट में सर्विस वोटर के लिए अभ्यर्थी का नाम, फोटो एवं पार्टी का नाम होगा, चुनाव चिन्ह नहीं होगा। अन्य श्रेणी के लिए अभ्यर्थियों का नाम, फोटो एवं चुनाव चिन्ह होगा, पार्टी का नाम नहीं होगा। अगर कोई यूनिट खराब हो जाती है, खराब यूनिट पर मॉक पोल रिप्लेस स्टिकर अनिवार्य लगाना है। मॉक पोल के समय खराब यूनिट व प्रमाण पत्र सेक्टर ऑफिसर के पास रहेंगे। मॉक पोल के समय खराब यूनिट व प्रमाण पत्र सेक्टर ऑफिसर के पास रहेंगे। मतदान के समय खराब यूनिट पीठासीन के पास रहेगी एवं प्रमाण पत्र सेक्टर ऑफिसर के पास रहेगा। दोस्तों, वीडियो के इस टॉपिक पर अपने विचार व्यक्त करना ना भूलें। जाते जाते इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। साथ ही पास वाले बेल पर प्रेस कीजिए, जिससे जब भी वीडियो अपलोड किया जाएगा सबसे पहले आपको प्राप्त होगा। इस चैनल के अदर वीडियो देखना चाहते हैं तो वो भी आपके सामने चल रहे हैं। अधिक से अधिक देखिए और शेयर कीजिए। Thank you.